हमारी पहली अपडेट आरी सुनमीद गिल एंड लवपीट की तरफ से कल इनको गेस पोजिंग के लिए बुलाय गया था आप यहांपस गेस पोजिंग के माद्यम से लवपीट की करेंट कंडिशन देख सकते हैं क्योंकि यह पार्टिसिपिट करने वाले भारत प्रोसों में आप यहांपस देख सकते हैं कि जो इनकी ओवर ओल फिजिक है उसमें इन्होंने अपनी सिमेट्री एंड कंडिशन में काफी अच्छा काम किया है ओबर ओल जो इनकी फिजिक है वो यहांपस लीन एंड सेड़ेट दिख रही आप यहांपस इनकी बॉड़ी में डिटेलिंग भी देख सकते हैं मिट सेक्छन ओबलिक अच्छी तरह से यहांपस बिजबल हो रहा है तो दोस्तो आप लोगों को लब पीट की इस कंडिशन को देख किया लगता है क्या लब पीट भारत प्रोसो में टॉप थ्री में आप आएंगे कि नहीं आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं अब हम अपनी नेक्स अपडेट के बिशें बात कर लेते हैं माइन नेक्स अपडेट आ रही है इटली प्रोसों की तरफ से इसमें जो मैंस फिजिक डिवीजन में बिनर बने उंखा नाम है इमाइल वाकर हम आप सभी को बताना चाहते कि इन्होंने सबसे पहले दुबई कॉम्टिशन में पार्टिसिपेट किये थे जिसको जीत के यह ओल इमाइल वाकर लगाता 300 में पार्टिसिपेट करते हैं और तीनों प्रोसों को यहां पर जीत जाते हैं अब इटली प्रोसों के टॉप फाइप मैंस फिजिक बिनर के बिसे बात कर लेते हैं फर्स्ट इमाइल वाकर सेकेंड एलेसेंड्रो थर्ड एविसे फोर्थ फुरकान एंड फिफ्ट केंड डिलन जैसे के आप यहां पर देख सकते हैं यह हमारे इटली प्रोसों के टॉप फाइप बिनर है इटली प्रोसों में जिन्होंने बॉडी बिल्डिंग केटेगरी से ओलम्पिया कॉलिफाइग किया है उंखा नाम है थियो लिगूरियर जैसे के आप इस पिक के माध्य हम से देख सकते हैं कल इटली प्रोसों के साथ एक और प्रोसों हो रहा था जिसका नाम था लीगन प्रोसों और इसमें बॉडी बिल्डिंग केटेगरी में जिन्होंने जीता है 2023, LEGION SPORTSFEST PRO MEN'S BODYBOYING CHAMPION, 2R WINNER, CHARLES GRIFFITS! चारल्स ग्रीफिन लीगन प्रोसों में बॉडी बिल्डिंग केटेगरी से खिल लेते हैं और वो इस प्रोसों को जीत के 2020 से ओलंपिय के लिए कौलिफाइग कर गए हैं अब हम अपने नेक्स कैटेगरी के विसे हम बात कर लेते हैं तो हमाई नेक्स डिवीजन है क्लासिक डिवीजन इसको रब डीजल ने जीता है और हम आप सभी को बताना चाहते कि रब डीजल का ये सेकंड प्रोसो था पहला प्रोसो था इनका फ्रांस प्रोसो जिसको वो जीत के और लेड़ी ओलंपिया कौलिफाइग कर गयते लेकिन इन्होंने लीगन प्रोसो में भी पार्टिसिपेट किया और ये अपने सेकंड प्रोसो लीगन प्रोसो को भी कलासिक डिवीजन से जीच जाते हैं इसमें जिनकी सेकेंड प्लेसिंग आती है उंखा नामें लोगन फ्रेंकलीन जैसे के आप यहां पस इस वीडियो के मादे हमसे देख सकते हैं आप यहां पस इन दोनों बाड़ी बीडर के फिजिक को कंपेर करके आप हमें जरूर बताएगा कि आपको किसकी कंडिशन ज्यादा बिटर लग रही लोगन की या फिर रब डीजल की अब हम अपने नेक्स केटेगरी के पिसे हैं बात कर लेते हैं तो हमाई नेक्स केटेगरी है मैंस फिजिक डिवीजन कारियन होल्डन एंड एरिन बैंक्स की फाइनल के टाइम की कंपेरिंग के कुछ यहां पस वीडियो एंड पिक मिलते हैं जिसमें जब हम एरिन बैंक्स को कारियन से कंपेर करते हैं तो आप यहां पस सबसे पहले चेस्ट में फोकस करेंगे तो आपको यहां पस जो कारियन के चेस्ट है वो कंप्लीटली हुज दिखेगा लेकिन एरिन के चेस्ट है उतना ज़्यादा हुज नहीं लग रहा आप यहां पस ओबरॉल जब बाड़ी को भी कंपेर करते तो ऐसा लग रहे कि जो एरिन बैंक्स की फिजिक है उसमें कार्व लोटिंग अच्छी से नहीं हुए जबकि कारियन की फिजिक में आपको कार्व लोटिंग अच्छी तरह से दिख जाएगी इनकी कंप्लीट बॉड़ी यहां पस हुज दिख रही आप यहां पस इन दोनों बॉड अच्छा कारेन के सोल्डर में तो दोस्तों आप लोगों को एरिन बैंक्स एंड कार्यन की फिजिक को देके क्या लगता है क्या जो लीगन प्रोसो के तरफ से रिजल्ट एणॉंस किया गया है कि कार्यन यहां पस बिनर बनते हैं और सेकेंड नमबर पे आते एरिन बैंक्स तो क्या यहाँ पर जो रिजल्ट है वो सही या फिक गलत आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं थेट नमबर पे आते हैं एंडे फर्गुसन, फोर्स नमबर पे आते हैं रुवेन ग्लास, फिप्त नमबर पे आते हैं टाइलर स्मित, एंड शिक्स नमबर पे आते हैं सेरिफ तो दोस्तो यह रहे लीगन प्रोसो के टॉप 6 मैंस फिजिक विनर के लिस्ट है हमने आप लोगों को इटली प्रोसो एंड लीगन प्रोसो में बॉडी बिल्डिंग के टेगरी क्लासिक डिविजन एंड मैंस फिजिक डिविजन से किस ने ओलंपिया कॉलिफाई किया